The remedy that we are going to discuss today is selenium. इसका कॉमन नेम भी SELENIUM है और ये एक एलिमेंट से बनाई जाती है, ठीक है। Adapted to light complexion, person जो होता है वो लाइट कॉम्प्लेक्शन का होता है, स्पेशली ब्लॉन्ड्स को ये रेमेडी प्रेस्क्राइब की जाती है, जिसके फेस में बहुत ज्यादा इमैसिएशन होता है, मतलब मसल्स का लॉस होता है, उनका बिल्कुल थिन स्क्रॉनिक सा फेस दिखता है, ठीक है, या फिर लेग्स फीट पूरी body. Very forgetful in business but during sleep dreams of what he had forgotten, ठीक है। तो कई बार हमारे साथ भी ऐसा होता है कि हम कुछ चीजें ढूंढते रहते हैं, वो हमें नहीं मिलती है, फिर हम सोते हैं, फिर अचानक से हमें याद आता है कि अच्छा ये चीज वहां रखी है, ठीक है। तो वैसे ये पर्सन हो, होता है बहुत ज्यादा फॉरगेटफुल होता है बिजनेस में, ठीक है, लेकिन जब ये सोता है तो उसको वो चीजें याद आ जाती हैं जो चीजें इसने भूली है, ठीक है। हेडेक ऑफ ड्रंकर्ड्स, अगर कोई पर्सन है उसके सर में दर्द हो रहा है, और ज्यादातर कैसे लोग, अगर कोई अल्कोहल लेता हो, ठीक है, या फिर टी के बाद एवरी आफ्टरनून, तो हम ये रेमेडी प्रेस्क्राइब करते हैं, ठीक है। हेयर फॉल्स ऑफ, इसमें हेयर फॉल देखने को मिलती है, और कहा की हेयर फॉल, जैसे head, eyebrows, whiskers, genitals area, ठीक है, ये सारे एरिया में अगर हेयर फॉल देखने को मिल रहा है तो हम ये रेमेडी प्रेस्क्राइब करते हैं, ठीक है। अगर किसी को कोराइजा के बाद, मतलब inflammation of mucous membrane is ending in diarrhoea, उसके बाद डायरिया हो जा रहा है किसी पर्सन को, तो हम ये रेमेडी प्रेस्क्राइब करते हैं। पर्सन जो होता है वो रात के टाइम उसको बहुत ज्यादा भूख लगती है और वो स्पिरिट्स, स्पिरिचुअस लिकर के लिए, मतलब अल्कोहल के लिए बहुत ज्यादा मेनियाकल डिजायर देखने को मिलती है SELENIUM में, ठीक है। कॉन्स्टिपेशन की बात करें तो इसमें जो स्टूल होता है वो बहुत ज्यादा इम्पैक्टेड रहता है और उसको मैकेनिकल एड चाहिए होता है फॉर इट्स रिमूवल, ठीक है, उसको रिमूव करने के लिए मैकेनिकल एड चाहिए होता है। कई बार कुछ सीरियस बीमारी हो गई, कोई फीवर हो गया, तो उन सब के बाद भी अगर कॉन्स्टिपेशन हो रहा है तो हम ये रेमेडी प्रेस्क्राइब करते हैं, ठीक है। यूरिन इसमें कैसी होती है, रेड, डार्क और स्कैंटी होती है। कई बार इसमें रेड सेडिमेंट भी पाए जाते हैं। यूरिन पर्सन जो होता है वो कई बार वॉक करता रहता है या फिर चलते फिरते इनवॉलेंट्री अगर ड्रिबलिंग हो जाती है, जैसा कि कई बार ओल्ड एज पीपल में देखने को मिलती है involuntary dribbling of urine while walking, ठीक है, तो हम ये रेमेडी प्रेस्क्राइब करते हैं, ठीक है। अब SELENIUM का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है वो है इसके सेक्सुअल सिम्टम्स, जिससे एग्जामिनेशन में बहुत ज्यादा क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। ठीक है, तो क्या लिखा हुआ है, अगर इम्पोटेंस है, मतलब अगर कोई पर्सन है वो सेक्सुअली डिजायर होने के बावजूद इम्पोटेंट है, ठीक है, और उसमें बहुत ज्यादा ल्यूड थॉट्स आ रहे हैं, मतलब सेक्सुअल थॉट्स तो आते हैं पर्सन को, बट वो बहुत, वो फिजिकली इम्पोटेंट है, तो हम इस रेमेडी को प्रेस्क्राइब कर सकते हैं। ठीक है, उसमें इरेक्शन स्लो होते हैं, जैसे पिनाइल इरेक्शन वो स्लो देखने को मिलता है और इनसफिशिएंट, मतलब सेक्सुअल इंटरकोर्स होने के बाद भी पर्सन जो होता है वो फ्रूटफुल जो प्रेगनेंसी है वो कॉज नहीं होती उसके बाद, या फिर जो स्पर्म्स है उनका ट्रांसफर नहीं हो पाता। टू रैपिड एमिशन हो जाता है एंड पर्सन जो होता है is ill humoured and weak after coition. ठीक है, कई बार जैसा कि इसमें यूरिन की ड्रिबलिंग हो रही थी इनवॉलेंट्री, वैसे ही इनवॉलेंट्री ड्रिबलिंग सीमेन की भी देखने को मिलती है। ठीक है, पर्सन जो है वो बैठा रहता है, उस वक्त भी कई बार ड्रिबलिंग हो जाती है सीमेन की, ड्यूरिंग स्लीप हो सकता है ऐसा। ठीक है, प्रियापिज्म मतलब कंटिन्यूड अगर इरेक्शन होता है तो हम इसको बोलते हैं, इसमें ग्लैंड्स आर ड्रॉन अप। ठीक है, एफोनिया अगर पर्सन जो है वो बोल नहीं पा रहा है आफ्टर, अगर बहुत ज्यादा यूज ऑफ वॉइस कर लिया किसी ने, बहुत ज्यादा गाना गा लिया या फिर बहुत ज्यादा बात कर ली, जिसकी वजह से पर्सन में लॉन्ग यूज ऑफ वॉइस के बाद आवाज चली गई, या फिर पर्सन जो है उसको हमेशा अपनी थ्रोट क्लियर करनी होती है बोलने से पहले। ये चीज स्टैनम मेटालिकम में है, अर्जेंटम मेटालिकम में है एंड सेलेनियम में भी है। ठीक है, पर्सन जो होता है वो बहुत ज्यादा इजीली एग्जॉस्ट हो जाता है किसी भी मेंटल फिजिकल लेबर से। ठीक है, और इसमें हमेशा स्लीप की डिजायर होती है, irresistible desire to sleep, strength suddenly leaves him, और बहुत ज्यादा वीक हो जाता है स्पेशली हॉट वेदर में। Very great aversion to draft of air, इधर वार्म, कोल्ड और डैम्प। ठीक है, तो इसको कोल्ड एयर या डैम्प एयर से इसकी प्रॉब्लम बढ़ जाती है। इसके जो स्पाइन है वो बहुत ज्यादा वीक होते हैं, इनमें फियर होता है पैरालिसिस का। ठीक है, और इसके जो भी पार्ट्स होते हैं, जो भी इफेक्टेड पार्ट्स होते हैं वो बहुत ज्यादा इमेसिएटेड हो जाते हैं, मतलब उसमें मसल्स का क्या हो जाता है, लॉस हो जाता है। ठीक है, and these are the relationships of SELENIUM that you need to keep in mind. Now talking about aggravation, जैसा कि हमने ये रेमेडी पढ़ी है, इसको सन से प्रॉब्लम बढ़ रही थी, हवा के झोंके से, ड्रॉट ऑफ एयर से, ठीक है, और टी, लेमनेड और वाइन की क्रेविंग थी और उसकी वजह से भी इसकी प्रॉब्लम बढ़ जा रही थी। ठीक है, आराम कैसे मिल रहा था, कोल्ड वाटर से and cold air in the mouth. ठीक है, so this is it about SELENIUM. The sexual symptoms of SELENIUM are the most frequently asked questions in your examination. So if you are preparing Do not forget to prepare the male reproductive symptoms और the sexual symptoms of selenium, selenium. ठीक है, ये कई बार इनफर्टिलिटी में भी बहुत अच्छा इसका इफेक्ट है, तो गायनी ऑप्स के एग्जामिनेशन में इनफर्टिलिटी के थेराप्स में भी ये रेमेडी आप मेंशन कर सकते हो। ठीक है, so this is it's about selenium. I hope I made you understand.